नमस्ते, मन और मन की शक्तियों के बारे में जानेंगे उससे पहले मेरा शॉर्ट परिचय देता हूँ। मैं Utpal Desai वलसाड़ गुजरात में रहता हूँ। जीवन में सामाजिक कार्य करने का अवसर और प्रेरणा आरएसएस के पास मिले। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने सिखाया कि केवल स्वार्थ के लिए नहीं, किंतु समाज के लिए और देश के लिए जीवन कैसे जिया जाए। संघ ने मुझे जो कुछ भी दिया उसके लिए मैं आभारी हूँ। जीवन में दूसरे प्रेरणा मूर्ति बने श्री डॉक्टर जितेंद्र अढ़िया, वे जो इंटरनेशनल माइंड ट्रेनर है। मैंने उनके सेमिनार और वर्कशॉप से बहुत सीखा है। वे आज सत्तर साल की उम्र में भी कार्यशील है। मैं उनका भी बहुत आभारी हूँ। डॉक्टर जितेंद्र अढ़िया के शिष्य ऐसे श्रीमती स्नेहाबेन पटेल, जो वलसाड़ में रहते हैं, जो माइंड ट्रेनर तो है ही, परंतु स्पिरिचुअल कोच है, मेडिटेशन गुरु है, स्पिरिचुअल हीलर है और काउंसलर भी है। उनके पास मैंने माइंड ट्रेनर का सर्टिफिकेट कोर्स किया है। मैं उनका भी आभारी हूँ। उनके सहयोग से आज हम एक टीम डिवाइन विंग्स अनेक विध कार्य करते हैं, जो आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं। मन से जुड़ी समस्याओं का हल, विविध काउंसलिंग्स, ध्यान के वर्ग, योगा के वर्ग जैसे एक्टिविटी हम करते हैं। तो शुरू करते हैं power of subconscious mind. I have good news. क्या आप जानना चाहते हो कि यह गुड न्यूज़ क्या है? यह गुड न्यूज़ है कि आप जो ज्ञान पाने जा रहे हो उस ज्ञान से आप अपना पूरा जीवन बदल सकते हो। आप इस वीडियो को देख रहे हो, यह आपकी पॉजिटिव मेंटालिटी यानी हकारात्मक सोच दर्शाती है। अपने मन के पास इतनी ज़्यादा शक्ति है कि उसके लिए असंभव, इम्पॉसिबल ऐसा कुछ भी नहीं है। हम जो कुछ भी सोचते हैं वह मन की शक्तियों से प्राप्त कर सकते हैं। परंतु दुख की बात यह है कि हम सभी अपने अंदर की शक्तियों का केवल एक से दस टका उपयोग ही करते हैं। जी हाँ, ये मैं नहीं कह रहा, अमेरिका के हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर विलियम जेम्स ने रिसर्च करके कहा है, ज़्यादातर सफल इंसान भी उनको मिली हुई मन की शक्तियों का केवल दस टका से कम ही उपयोग करते हैं। आप सोचिए कि बड़े-बड़े सक्सेसफुल लोग भी केवल दस टका माइंड पावर से इतने ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकते हैं, तो हम जो अगर दस टका की लिमिट को क्रॉस करेंगे तो क्या होगा? पर हम वह क्यों नहीं कर पाते, क्रॉस क्यों नहीं करते? क्योंकि हम सबको दूसरा नाइन्टी परसेंट माइंड पावर किधर है वह पता ही नहीं है। हम सब उसके बारे में बराबर समझ लेंगे तो अवश्य ज़्यादा सफल हो सकेंगे। डॉक्टर जितेंद्र अढ़िया सर जब एस्ट्रोनॉट सुनीता विलियम्स को मिले तब उन्होंने उनका ऑटोग्राफ लिया और उनको जब पूछा था कि क्या आप subconscious mind power के बारे में जानते हैं, तब उन्होंने भी ना ही कहा था। तो आइए हम उसी subconscious mind power के बारे में जानते हैं और सफलता की ओर बढ़ते हैं।
मन यानी माइंड एक एनर्जी है, एक शक्ति है। मन एक बिजली जैसी शक्ति है जिसको हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, काट नहीं सकते या उसका नाश नहीं कर सकते। ब्रेन, तो फिर यह ब्रेन क्या है? यह दिमाग क्या है? यह ब्रेन यानी दिमाग शरीर का एक भाग है, पार्ट है, एक चीज है जिसे आप देख सकते हो, छू सकते हो, उसे काट सकते हो या उसका नाश भी कर सकते हो। इन कंप्यूटर लैंग्वेज, कंप्यूटर की भाषा में कहते कहें तो ब्रेन हार्डवेयर है और माइंड सॉफ्टवेयर है। तो हमारे पास कितने मन है? We have two mind, one conscious mind, second is subconscious mind. Conscious mind जिसे हम जागृत मन कहते हैं, बाहरी मन कहते हैं, चेतन मन कहते हैं। subconscious mind जिसे हम अर्ध जागृत मन कहते हैं, आंतर मन कहते हैं और अवचेतन मन भी कहते हैं। अध्यात्म की भाषा में subconscious mind को चित्त भी कहा है। तो अभी हम देखेंगे दोनों मन के बीच डिफरेंस समझेंगे। अपना मन हिमशैल जैसा है, उसको अगर देखें तो 90% हिस्सा पानी में डूबा हुआ होता है और केवल दस टका हिस्सा ही बाहर दिखता है। ऐसा ही अपने मन का है। हम जो जानते हैं वह जागृत मन, चेतन मन केवल दस टका ही शक्ति रखता है, जबकि अभी तक जिसे हम नहीं जानते वह अर्ध जागृत मन, subconscious mind, अवचेतन मन 90% mind power मन की शक्ति रखता है। जागृत मन केवल जागृत अवस्था में ही काम करता है, जब हम सो जाते हैं वह भी सो जाता है, जबकि subconscious mind 24 घंटा काम करता है। अर्ध जागृत मन सर्वेंट है, जागृत मन बॉस है। अर्ध जागृत मन उसे लाके देता है जो जो जागृत मन मांगता है। कॉन्शियस माइंड अलादीन है तो subconscious mind उसका जीनी है। हम अपने गोल, हमारे लक्ष्य कॉन्शियस माइंड से सेट करते हैं और subconscious mind उसे लाके देता है। कॉन्शियस माइंड सोच सकता है, subconscious mind सोच नहीं सकता है। तो अब हम जरा विस्तार से दोनों के कार्य तथा शक्ति देखेंगे। पहले जानेंगे जागृत मन के कार्य के बारे में, ध्यान से सुनिएगा। अपनी पांच इंद्रियां, आंख, कान, नाक, जिह्वा और त्वचा के ऊपर काबू जागृत मन के पास है, कॉन्शियस माइंड के पास। हम जो चलते हैं, फिरते हैं, हम जो अभी बात कर रहे हैं, इन सभी क्रियाओं में जागृत मन का कंट्रोल है। हम जो सोचते हैं, तर्क करते हैं, बुद्धि का उपयोग करते हैं, वह शक्ति जागृत मन के पास है।
अच्छा क्या है, बुरा क्या है, यह परखने की शक्ति, डिसीजन पावर, अपनी पसंदगी क्या क्या नहीं करना है, क्या करना है, जागृत मन से होता है। और एक इम्पोर्टेंट कार्य है कि वह अर्धजागृत मन के दरवाजे पे पहरेदार का कार्य करता है। आइए अब जानते हैं power of subconscious mind, अपने subconscious mind, अर्ध जागृत मन की शक्ति और वह कार्य के बारे में। हमारी संवेदनाओं के ऊपर काबू अर्ध जागृत मन भी करता है। उदाहरण के तौर पे जब हम सोते हैं तब भी यदि मच्छर काटता है तो हमारा हाथ निंद्रा में भी उसे मारने के लिए उठता है और हम निंद्रा में भी करवटें बदलते हैं, यानी अपने शरीर के ऊपर भी अर्ध जागृत मन का कंट्रोल है। अपनी अंतरात्मा की आवाज़, इंट्यूशन भी अर्धजागृत मन की शक्ति का एक उदाहरण है। टेलीपैथी, आपको ये अवश्य अनुभव हुआ होगा कि आपने अपने किसी मित्र को याद किया और अचानक वे सामने आ गया या उसका फ़ोन आ गया। यह power of subconscious mind है। आपके मन की फ्रीक्वेंसी और उसके मन की फ्रीक्वेंसी मिलने से आपका संदेशा उसके मन में पहुंचा। याद शक्ति का भंडार अर्धजागृत मन की शक्ति है। इमोशनल कोशंट, ध्यान दीजिए, EQ, IQ नहीं EQ, अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस के ऊपर अपना कंट्रोल वह subconscious mind के पास है। आप IQ के बारे में तो जानते हो, IQ यानी इंटेलिजेंट कोशंट। आपने ऐसा देखा सुना होगा कि जिस व्यक्ति का IQ intelligent quotient बहुत ज़्यादा होता है, ऐसे व्यक्ति भी कभी-कभी आत्महत्या जैसे कदम उठाते हैं, क्योंकि उनका IQ तो हाई है परंतु इमोशनल कोशंट EQ लो है। ऐसे IQ से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है EQ। आपने महाभारत के सहदेव के बारे में सुना है, त्रिकाल ज्ञानी था। नोस्ट्राडेमस की भविष्यवाणी के बारे में सुना है। वह सभी ज्ञान अपने subconscious mind की शक्ति है। आपको जो चाहिए वह पाने की उचित परिस्थितियां निर्माण करना subconscious mind का कार्य है। आपका अर्ध जागृत मन आपका मानसिक अलार्म है। आपका ये अनुभव रहा जरूर होगा कि आप जब सुबह जल्दी उठने के लिए अलार्म लगाते हैं और ठीक अलार्म बजने से एक दो मिनट पहले ही आपकी आंखें खुल जाती है, वह आपके subconscious mind की शक्ति है। आपने महाभारत के भीष्म पितामह की इच्छा मृत्यु के बारे में सुना है, वह अर्ध जागृत मन की शक्ति है। अपने शरीर की स्वयं संचालित तंत्रिकाएं जैसे कि पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्ग तंत्र और स्राव तंत्र, उन सबको अच्छी तरह चलाने की शक्ति और कंट्रोल subconscious mind के पास है। याद रखें, हम अपने subconscious mind की शक्ति से कोई भी बीमारी ला सकते हैं या किसी भी बीमारी से मुक्त भी हो सकते हैं। योग के द्वारा अपने शरीर को हवा में ऊपर उठाना यह अर्धजागृत मन की शक्ति है। राम नाम से पत्थर तैरे थे, वह क्या है? Power of subconscious mind. आप जानते हैं रैकी, वह अर्ध जागृत मन की शक्ति है। आपने सुना था तानसेन ने दीपक राग गया और अग्नि प्रज्वलित की, और ताना रीरी ने महल मल्हार राग गया और बरसात बरसाई। यह अर्ध जागृत मन की शक्तियों के उदाहरण है। In short, we can achieve anything and everything by using the power of subconscious mind. ऐसे हमने अपनी मन की शक्तियों में के बारे में जाना। हमने जाना कि subconscious mind यानी अर्धजागृत मन, जिसे अध्यात्म की भाषा में चित्त भी कहते हैं, उसके अंदर जो भी अंकित होता है वही हमारी बाहर की दुनिया में होता है। हम अपने subconscious mind में अपनी मर्जी से पॉजिटिव पावरफुल मेमोरी प्रयत्न से भर सकते हैं। मैं खुश हूँ, मैं सुखी हूँ, ऐसी भावना हम खुद ही अपने चित्त में प्रयत्न से डाल सकते हैं। तो अब हमें देखना है कि इस subconscious mind तक कैसे पहुँचे, कैसे पहुँचे अर्धजागृत मन तक। अपने अंदर जाकर पहुँचना है, जिसको रिलेक्सेशन टेक्निक कहते हैं। What is relaxation? इस रिलेक्सेशन टेक्निक से हम अपने विचारों के ऊपर ज़्यादा हद तक काबू पाते हैं, जिससे हमारे विचारों की फ्रीक्वेंसी रिड्यूस करके हम अल्फा स्टेट में पहुंचते हैं। थोड़े समय के बाद अपने आप को बिल्कुल हल्का पाओगे। यह है अल्फा स्टेट। रिलैक्सेशन यानी जैसे हम meditation करते हैं, ध्यान करते हैं, वैसी प्रारंभिक स्थिति जिसमें हम विचारों को रोक के अल्फा स्टेट में प्रवेश करते हैं। तो अब समझते हैं कि अल्फा स्टेट क्या है। कुदरत ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स उत्पन्न करती एक छोटी सी बैटरी हमारे दिमाग में रखी है, जिसके तरंग हम नाप सकते हैं। जैसे हृदय के तरंग हार्ट बीट्स को नापने के लिए ईसीजी मशीन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है, उसी प्रकार हमारे दिमाग से उत्पन्न इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंग को नापने के लिए ईईजी मशीन इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम है, जो वेव्स की संख्या पर सेकंड में नापता है। इसी मशीन के सहयोग से एक स्टडी हुआ है। यहाँ हम जो स्लाइड देखते हैं इसमें मन की अलग-अलग चार अवस्थाएं दिखाई गई है। बराबर समझे, साइंटिस्ट ने मन की अलग-अलग अवस्था में कई सारे ईईजी इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम लेकर अभ्यास किया है और निश्चित रिजल्ट पाए हैं, जिसका अभ्यास करते हैं। जागृत अवस्था के दरमियान यानी कि बीटा अवस्था में इस तरंगों की संख्या 14 से लेकर 35 प्रति सेकंड होती है, जबकि तीसरी रो देखिए, अजाग्रत अवस्था, निंद्रा स्लीप के अवस्था में, थीटा अवस्था में इस तरंगों की संख्या 4 से 7 प्रति सेकंड होती है। इन दोनों के बीच की स्थिति यानी अर्ध जागृत अवस्था यानी subconscious स्टेट यानी अल्फा स्टेट में इन तरंगों की संख्या सात से चौदह प्रति सेकंड होती है। यह बहुत ही महत्व की अवस्था है। अंत में जब हम डेल्टा अवस्था में होते हैं, यानी कि बेहोशी की अवस्था में, दिमाग में से निकलने इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की संख्या केवल एक से चार प्रति सेकंड होती है। इन चारों में अल्फा स्टेट उसे बराबर समझे। अल्फा अवस्था में हम जागृत या अजाग्रत नहीं होते हैं, पर आधे जागृत होते हैं, अर्ध जागृत। इसलिए इस स्थिति में हम जो भी सूचना हमारे अर्ध जागृत मन को करते हैं वह बाहर बराबर उसमें अंकित हो जाती है। फिर वह subconscious mind बाहर की दुनिया में उसे लाने के लिए हमारी मदद करता है। तो यह अवस्था में हम किस तरह जा सकते हैं? तो जाने दो तरीके से जा सकते हैं। एक है कुदरती तरीके से, जो रात को सोने से जस्ट पहले, और दूसरा है सुबह जागने के तुरंत बाद। इस दो अवस्था में हम अल्फा अवस्था में आस्था अल्फा अवस्था से पसार होते हैं। या दूसरी टेक्निक है, हमारी इच्छा अनुसार भी हम जा सकते हैं, कभी भी जा सकते हैं, वह है रिलेक्सेशन टेक्निक। रिलेक्सेशन के माध्यम से हम अल्फा स्टेट में पहुंच गए। इस अवस्था में हमारा जागृत मन अपने अर्ध जागृत मन से जुड़ा हुआ होता है, कनेक्टेड होता है। इसी समय हमको हमारे subconscious mind को कमांड देना है, आदेश देना है। कैसे? कल्पना यानी मानसिक दर्शन के माध्यम से हम subconscious mind को आदेश देंगे। अर्ध जागृत मन subconscious mind केवल चित्रों की भाषा समझता है और चित्र यानी पिक्चर्स उसको ही अपनी मेमोरी में बिठाता है। एग्जाम्पल, अभी मैं आपको यह कहूँ कि एलिफेंट हाथी के बारे में नहीं सोचे तो भी आप हाथी के चित्र की कल्पना मन में करोगे। इसलिए हमको रोज मन शांत करके निश्चित समय पर विजुअलाइजेशन करना जरूरी है, यानी मानसिक दर्शन, कल्पना करना है आंख बंद करके। पर आंख बंद करके क्या देखें? हमने हमारा जो लक्ष्य बनाया है, गोल बनाया है, उसका विजुअलाइजेशन करना है। स्टूडेंट्स को अपनी मार्कशीट जो गोल चार्ट बनाया है उसका विजुअलाइजेशन करना है। यहाँ विजुअलाइजेशन में एक चीज़ इम्पोर्टेंट है कि अपना जो लक्ष्य है, गोल है, वह हम पा चुके हैं और पाने के बाद हम कितने खुश हैं, उसकी फीलिंग्स के साथ विजुअलाइजेशन करना है। घटना फ्यूचर में बनेगी नहीं, परंतु वर्तमान में बन चुकी है, वर्तमान में ऐसा हो रहा है, ऐसा विजुअलाइजेशन करना है इन कंटिन्यूस प्रेजेंट टेंस।
या फिर आप इस स्थिति में अपने आप को ऑटो सजेशंस दे सकते हैं, यानी कि अफर्मेशंस भी बोल सकते हैं, जैसे कि मैं शांत हूँ, मैं खुश हूँ, मैं सर्वशक्तिमान हूँ। ऐसे पॉजिटिव अफर्मेशंस से अपने subconscious mind को भर दीजिए। इस तरह आप अल्फा स्टेट में जाके अपने subconscious mind की रीप्रोग्रामिंग कर सकते हैं। मैंने रिलेक्सेशन टेक्निक के ऊपर कई सारे वीडियो भी बनाए हैं, उसे भी आप देखें। तो आज्ञा दीजिए, फिर मिलते हैं। ऑल द बेस्ट. जय हिंद, वंदे मातरम।